आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम बात करेंगे दोस्तों आज एक बहुत ही जबरदस्त टाइम्स ऑफ इंडिया के आर्टिकल की। तीन स्टोरीज को हम कवर करेंगे और उसमें मैं आपको सच्चाई बताऊंगा दिक्कत क्या है। देखिए, एक चीज हमेशा याद रखिए, जहां पे औरतों की इज्जत नहीं होती है वो इंसान और वो घर कभी भी आगे नहीं बढ़ता है। वहां पे दिक्कतें आती हैं, वहां पे मनहूसियत रहती है, वहां पे नेगेटिविटी रहती है और वो हमेशा परेशान रहता है वो घर। कोई पैसा नहीं, कुछ नहीं, पैसा होगा भी तो भी हमेशा कलेश, बहुत दिक्कत। औरतों की हमेशा इज्जत करिए, ठीक है। गलत बात को नहीं बर्दाश्त करना, लेकिन इज्जत करनी है। जबरदस्ती मारना नहीं, गाली गलौज नहीं, बिल्कुल नहीं। तो हम देखिए, कोलकाता रेप केस में बहुत सारे सवाल हैं और ये भी हमको समझना चाहिए कि क्या भारत में औरतें सेफ हैं। डोमेस्टिक वायलेंस लगभग लगभग हर घर में आपको किसी ना किसी फॉर्म में देखने को मिलेगा, तो इसको रोकना चाहिए। आज भी पेट्रियार्की जो है वो लड़कों के दिमाग में घुसी हुई है। जो जेंजी आ रहे हैं, जो अल्फाज आ रहे हैं, वो सही है, लेकिन कहीं ना कहीं जो पहले के हैं वो क्योंकि परवरिश वैसी हुई है। अपब्रिंगिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है गुरु। सोन चिरैया मूवी में देखा था अपब्रिंगिंग, वो छोटा सा बेटा अपनी बहन को मार देता है, छोटा सा बच्चा। अब इससे पहले हम आगे बढ़े, पॉर्न एडिक्शन को, और ये एक बहुत डेंजरस चीज है जो कि आपके वॉयलेंट बिहेवियर को बढ़ाती है। सबकॉन्शियसली, सबकॉन्शियसली आप ट्रिगर होते हो और ये दिक्कत में आते हो। तो ये जो पॉर्न एडिक्शन का शानदार कोर्सेज को आप जरूर अवेल करें, क्योंकि इससे क्या होगा ना, आपका एडिक्शन खत्म। हमने कॉम्बो भी बनाया है, 75 डेज चैलेंज वाला, वो खत्म हो गया। उसमें बहुत सारे बच्चों की हेल्प हुई है, बहुत सारे लोगों की हेल्प हुई है। अब जो नया कोर्स आया है ये एक स्टेप ऊपर है। इस बार 9 महीने की हमने वैलिडिटी दी है। आपकी वैलिडिटी 6 सितंबर से ही काउंट होगी, आप परेशान मत होइए। अगर आज आप कोर्स लेते हैं वैलिडिटी 6 सितंबर से ही काउंट होगी। साथ ही साथ सिर्फ 500 रुपए का कोर्स है। चैलेंज कूपन कोड यूज करिए, सिर्फ और सिर्फ 250 अब ये कूपन्स बचे हुए हैं। StudyGlows App को डाउनलोड करें, नहीं तो वेबसाइट विजिट करें। हर दिन आपको नई टेक्निक बताई जाएगी और दोस्तों हमारा वादा है कि आप अलग ही लेवल पे चले जाएंगे और कहते हैं ना कि बहुत कुछ, बहुत सारे बदलाव आपकी ज़िंदगी में आएंगे। तो सबसे बड़ी बात यह है कि मेरे सामने आर्टिकल खुला है, तो यहाँ पे अब्यूजर्स जो अब्यूज करते हैं वो अब्यूजर्स हैं। शुरुआत में तो सब अच्छा लगता है। देखिए यहाँ पे मैं आदमी भी पर, परेशान है, फीमेल्स भी अब्यूज करती हैं, मेंटली अब्यूज बहुत रहता है, लेकिन हम क्योंकि औरतों की बात कर रहे हैं तो हम उनकी बात करेंगे। पर्टिकुलर 3 केसेस की बात करते हैं। पहला केस, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा, हालांकि इसमें नाम शेयर्ड है बट मैं नाम लेना सही नहीं समझता। यहां पे गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड की कहानी है।
जो यहाँ पे, अरे मैं नाम लेने वाला था, लगभग तैंतीस साल के हैं, वो बताते हैं कि मैं और मेरी गर्लफ्रेंड साथ में रहते थे और वो प्रेग्नेंट हो गई। अब उस समय मैं पच्चीस साल का था, मुझे नहीं समझ में आया कि मुझे करना क्या है और मैं बहुत ज़्यादा डर गया। जैसे ही मुझे पता चला मैं बहुत ज़्यादा डर गया और तब ये बताते हैं कि मेरा पहला रिएक्शन यही था कि इसको अबॉर्ट करो, मैं जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं हूं। हालांकि मैंने ये बोला कि इसको देखो, मैं तुम्हारी केयर करूंगा, सब कुछ करूंगा, लेकिन शांत रहना, किसी को बताना नहीं। अब बताते हैं कि देखिए, मुझे ये नहीं पता था उस समय कि एक लीगल टाइम फ्रेम होता है अबॉर्शन के लिए। मैं बहुत स्ट्रेस और प्रेशर के अंडर था और जब मेरी जो गर्लफ्रेंड थी उसने एक दोस्त की हेल्प ली तो मेरा दिमाग उड़ गया कि ऐसे कैसे हो सकता है। और उसके बाद मैंने उसको पहली बार झापड़ मारा, मैंने झापड़ मारा। मैं ऐसे ऐसे स्टेप्स ढूंढने लगा जिससे मैं पब्लिकली उसको ह्यूमिलिएट करूं या कुछ भी करके मैं उसको मारूं। मैंने एक्सट्रीम स्टेप लिए। बताते हैं पागलपन इस कदर तक सवार था कि इंटरनेट की मदद से मैं उसको ऐसी ऐसी जगह ले जाता था और उसके पेट पे मारता था ताकि बच्चा खत्म हो जाए। मैंने उसको थ्रेटन किया, उसको धमकियां दी कि अगर तुमने अबॉर्ट नहीं करवाया तो मैं तुम्हारी फोटोज जो है वो लीक कर दूंगा, तुम्हारी जो प्राइवेट फोटोज है ना सोशल मीडिया पे लीक कर दूंगा और तुम्हारे रिलेटिव्स को भेज दूंगा। फॉर्चुनेटली उनका जो दोस्त था बोला कि देखो तुम लोग एक एनजीओ, यहाँ पे एक एनजीओ काम करती है, उसमें जाओ, वो तुमको समझाएंगे। और जब मैं वहां पे गया, हालांकि हम जाना नहीं चाहते थे लेकिन हमने वहां पे गए, काउंसलर से मिले। उस समय मैं पच्चीस साल का था, मुझे बच्चा नहीं चाहिए था। मैंने बोला कि मैं इग्नोरेंट था और मुश्किल था, लेकिन मुझे तब वुमेन्स के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के बारे में पता चला। धीमे धीमे मुझे पता चलने लगा, क्योंकि हमारी जो अंडरस्टैंडिंग थी वो बॉलीवुड, मैंने बताया ना बॉलीवुड ने पूरे भारत को बर्बाद करके रखा हुआ है, ठीक है, और पहले तो और बर्बाद करके रखा हुआ था। तो जैसे एनिमल जैसी मूवी ये इस तरीके के बिहेवियर को क्या करती है, और ज़्यादा एनहांस करती है। तो मैं वही आपको बता रहा हूं कि इस सेशन में ये इन्होंने रियलाइज़ किया कि ये जो गुस्सा है इससे मेरी गर्लफ्रेंड, मैं कभी उसके बारे में सोच ही नहीं रहा हूं कि उसको कैसा फील होता होगा। रिस्पेक्ट और कंसेंट, ये दो वर्ड्स ऐसे हैं जो मेरे साथ रहे। उसका ना मतलब ना, और ये मैं आपको भी बोल रहा हूं, मैरिटल रेप की घटनाएं हमको देखने को मिलती है, ना मतलब ना, नो मीन्स नो। और ये मुझे भी रियलाइज हुआ कि मेरे अंदर का जो राक्षस है वो बाहर नहीं आना चाहिए, ये बहुत गलत है। और उनका जो नो है, अगर उसने ना कह दिया तो उसकी मुझे रिस्पेक्ट करनी है। एनजीओ ने हेल्प की इनके और इनके गर्लफ्रेंड की फीटस को अबॉर्ट करने की। हालांकि याद रखिए, मैं आपको एक चीज़ बोलना चाहूँगा, एबॉर्शन, देखिए आप कॉन्ट्रासेप्टिव यूज करिए, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोशिश करें कि आप किसी ज़िंदगी की जान ना लें, एबॉर्ट ना कराएं, क्योंकि कहीं ना कहीं कर्म का पहिया घूम के आता है। तो इसीलिए दूसरा, दूसरा केस एक और पति पत्नी का, यहां पे 29 साल की है ये जब इनकी शादी हुई और इनकी वाइफ 25 साल की। डेली मारते थे, डेली बताते थे कि मैं अपनी वाइफ को इसलिए मारता था ताकि मैं कंट्रोल कर सकूं उसे, मुझे नहीं पता था रिलेशनशिप काम कैसे करता है। अभी तो ये 40 साल से ऊपर है। वॉयलेंस नेचुरली आया था मेरे में। मेरे फ्रेंड्स ने भी बोला कि अरे ठीक है, औरत को पैर की जूती के नीचे रखो, मारो इसको। और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है औरतों को कंट्रोल में रखने के लिए, स्पेशली बीवियां। हम जब बड़े हो रहे थे तो ये मुझे बताया गया कि औरतें डिसीजंस नहीं ले लेती हैं और ये हर घर की औरत ही औरत की दुश्मन बन जाती है। रिस्पेक्ट नहीं, मस्कुलिनिटी का जो आइडिया है वो पिता से आया था, पिताजी भी कुछ इसी तरीके का काम। और यही है कि आपको बस अपने हस्बैंड को सपोर्ट करना है, उसके सामने बोलना नहीं है। सिर्फ तुम्हारी यही ड्यूटी है कि तुम भगवान हो क्या, भगवान जैसी हरकत करो, लेकिन यही ड्यूटी है कि हाँ औरत को सिर्फ और सिर्फ भगवान, अ, अ, पति की पूजा करनी है। तो ये क्या मतलब है? लेकिन यही है। अब इनकी वाइफ जो थी उन्होंने इस तरीके के व्यूज जाहिर सी बात एंडोर्स नहीं किए, मेरे इंस्ट्रक्शन फॉलो नहीं किए। क्या मैं जो मैं जो बोलता था उसने नहीं खाया, मैंने जो पहनने को बोला उसने नहीं पहना। कब उसको पहला बच्चा, तो उसने बेसिकली you know हर चीज, एक चीज़ का उस पर ओपिनियन था और मैं गुस्सा जाता था। और जब ऐसा होता था उसका हर ना मेरे लिए घाव होता था और मैं उसको मारता था। जब भी बोलती थी कि मुझे काम करना है, पार्ट टाइम काम करना है, मैं इसके अगेंस्ट था। और सारे दोस्त बोलते थे कि नहीं मारो, सही है। जब हमारा लगा कि अब शादी टूट जाएगी, काउंसलिंग के लिए हम गए, तब हमको पता चला। और तब मतलब मैंने अपने वॉयलेंट बिहेवियर को डिफेंड किया कि ये इकलौता ऐसा तरीका है ताकि मैं अपना जो you know अपने आप को फोर्स कर सकूं, और मेरे पास और कोई तरीका नहीं था। मुझे कंट्रोल करना था, कंट्रोलिंग पावर चाहिए, तो मैं मारता था। सालों साल मैंने थेरेपी ली, कितना डोमिनेट किया मैंने। और गुड पार्ट यही है कि मेरी वाइफ ने मुझ पर गिव अप नहीं किया। आज मैंने जो भी किया मैं उस पर शर्मिंदा हूं, हम हैप्पीली रह रहे हैं, लेकिन वॉयलेंस नहीं होना चाहिए।
उनके पेरेंट्स, लड़की के पेरेंट्स ने बोला कि इस तरीके का वॉयलेंस नॉर्मल है जिंदगी में बेटा, ये होता है, परेशान मत हो। कोई ऑप्शन नहीं था, रिलेशन को इंप्रूव करना था। वो पेशेंटली उसने वेट किया कि यही एक तो जो औरतें होती हैं उनको पढ़ना ज़रूर चाहिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो नौकरी करे, कितना भी कमाए बट नौकरी करे। अगला केस पति पत्नी का देख लिया, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड का देख लिया, चलो आ जाओ फियोन्से का देख लेते हैं। ये देखिए भैया, अभिषेक और इनकी एक्स फियोन्से महाराष्ट्र में एक जगह से रहते, वो बता रहे थे कि इंगेज हुए, 27 साल के थे वो, शादी करने वाले थे और वो 25 साल की थी। अब क्या हुआ कि उन्होंने मुझ, मतलब वो ऐसा लगता था कि मुझे, मुझ में शायद वो ट्रस्ट नहीं करती है। मुझे ये नहीं समझ में आता था कि वो क्यों मेरे साथ फिजिकल नहीं हो रही है। 33 साल के इस समय है। मैंने पैम्परिंग करना शुरू किया, गिफ्ट्स देना शुरू किया, बट कोई अवेल नहीं। महीनों बाद मैं फ्रस्ट्रेट होने लगा। मैं ये कन्विंस कर लिया उसको कि तुम मेरे ऊपर चीट कर रही हो। एक मीटिंग में मैंने तो समझिए कि फिजिकल होने की कोशिश की, बट उसने रिजेक्ट किया। एक बार फिर मैंने कहा कि चलो अब वॉयलेंट का, वॉयलेंस का सहारा लेते हैं। तो हम लोग रेस्टोरेंट में गए, वहाँ पे दो कांटे पड़े हुए थे, फोक्स पड़े हुए थे। मैंने एक उठाया और उसके प्रेस करना शुरू किया, मतलब एक तरीके से क्या कहते हैं, सॉफ्ट वॉयलेंस है ना, कि पूरी तरीके से नहीं लेकिन धीमे धीमे किसी पर्टिकुलर चीज से बॉडी को नुकसान पहुंचाना। और उसके बाद मैं अलग-अलग तरीके ढूँढने लगा कि किस तरीके से इसको नुकसान पहुंचाऊं, इसको मारूं, इसको पीटूं। और मैं कई बार ऐसा करता भी था। 3 महीने तक चला। मैंने एक प्लान फाइनलाइज किया, होटल बुक करते हैं, फिजिकल होते हैं, लेकिन सरप्राइज उसने सबको यह बता दिया कि आखिरकार हमारे बीच में चल क्या रहा है। अब जो लड़की की फैमिली थी उसने ये बोला कि नहीं, जो वो बोल रहा है वो करो, तुम्हारी उससे शादी होने वाली है। लेकिन उसने रिटर्न कंप्लेंट पुलिस स्टेशन में फाइल कर दी। मुझे डिटेन किया गया, बट एफआईआर फाइल नहीं हुई, क्योंकि जो लीगल एक्शन था, जो ग्रुप क्रिमिनल जस्टिस के लिए काम कर रहा था, उसने मुझसे कांटेक्ट किया, मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स ली, और मैं रिटर्न रिलक्टेंटली, मैं मैं नहीं चाहता था, बट मैं उनसे मिला और धीमे धीमे मेरी ज़िंदगी का एक नया चैप्टर ओपन हुआ। तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि मेरे एक्शंस कितने गलत थे। मुझे लगता है आज भी कि मैं अलग तरीके से, you know, अगर मेरी बहन के साथ ऐसा हुआ होता तो क्या होता, अलग तरीके से जो है वो इस सिचुएशन को डील कर सकता था। 4 महीने लगे मुझे और मुझे ये समझ में आया कि मैं, मेरी अप्रोच बहुत गलत थी। मुझे बिल्कुल भी उसको टच नहीं करना चाहिए था उसके कंसेंट के बिना। और उस समय मैं इतना ज़्यादा ऑब्सेस्ड था कि सेक्स करना है कुछ भी करके और अपने दोस्तों को बताना है। मैंने हर एक चीज़ खो दी, पर्सपेक्टिव खो दिया।
पुलिस ने बोला कि आज के बाद तुम कभी अपनी एक्स फियांसे से कॉन्टैक्ट एस्टैब्लिश नहीं करोगे, लेकिन दो साल लगे। उसने हिम्मत जुटाई और उसके बाद उसने you know उससे माफ़ी भी मांगी। और मैं बहुत ज़्यादा सॉरी भी हूँ अपने लाइफ टाइम जो मैंने किया, वो एक लाइफ टाइम ट्रॉमा है। और मुझे लगता है कि एक कंपैटिबल पार्टनर भी मैंने खो दिया। अब आपको मैं बता दूं कि एनसीआरबी का जो डेटा है उसमें चार परसेंट इंक्रीज हुआ है, लेकिन मैं एनसीआरबी डेटा को बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये रिपोर्टेड केसेस हैं, अनरिपोर्टेड केसेस में आप मान के चलिए कि लगभग लगभग हर घर में डोमेस्टिक वायलेंस हमको देखने को मिलता है। 2020 में जहां पे तीन लाख इकहत्तर हजार पांच सौ तीन केसेस आए थे, वहीं 2022 में चार लाख पैंतालीस हजार दो सौ छप्पन केसेस आए हैं। इकतीस दशमलव चार परसेंट केसेस जो हैं वो हस्बैंड करते हैं या रिलेटिव करते हैं। 19.2% में किडनैपिंग एडप्शन हो जाता है औरतों का। 18.7% में औरतों के ऊपर असॉल्ट होता है और 7.1% पर रेप तक हो जाता है। ओवरऑल क्राइम जो वुमेन के अगेंस्ट है वो 64.5 से 66.4 तक चला गया पर लाख। समझ रहे हो, हर एक लाख पॉपुलेशन पे इतना ज्यादा, छाछठ। तो सबसे बड़ी बात क्या है, क्यों ऐसा होता है कि हम औरतों पे अटैक करते हैं? क्योंकि औरतें वल्नरेबल हैं, ये हमको सिखाया जाता है। हमको औरतों के रिस्पेक्ट करना ही नहीं सिखाया जाता है। हमको लगता है हमारे इर्द गिर्द समाज जो भी चल रहा है, हमको लगता है औरतें क्या हैं, 50% है। ओशो कहते थे अगर औरत को समझ गए तो सम, मोक्ष मिल जाएगी, ऐसा हिसाब किताब है। तीस साल से, तीस, पिछले तीस साल से आप देखिए कि कंडीशन जो है वो बहुत ज़्यादा सुधरी नहीं है, लेकिन एक चीज़ बिल्कुल है कि धीमे धीमे जो नई जनरेशन आ रही है वो इसको समझ रही है, राइट। पेट्रियार्की और मस्कुलिनिटी ये बहुत मेजर सोसाइटल इश्यूज है। और वही है कि rejection, rejection are the part of life. किसी ने सही से बात कर ली, किसी लड़की ने, उनको लगता है कि वो उनकी गर्लफ्रेंड हो गई, उनको लगता है वो फीलिंग सजा लेते हैं, वो दुनिया बना लेते हैं। Rejections are the part of life. समझदारी सिखानी चाहिए। आजकल का जो यूथ है, आजकल का जो, आज का जो बच्चा है वो बहुत ही परेशान है। सोशल मीडिया के कारण और ज़्यादा आइसोलेट हो गया है, एक अलग ही दुनिया बना ली है। एक्चुअल में ऐसा नहीं होता, एक्सपीरियंस के साथ सब कुछ आता है, समझना पड़ेगा। भारत में लड़कों को स्पेशल प्रिविलेजेस दी जाती है। जिस दिन लड़कियों को स्पेशल प्रिविलेजेस देने को मिल गई ना, तो उस दिन लड़के समझ जाएंगे। लड़कों की गलती नहीं है, गलती है अपब्रिंगिंग की, कि किस तरीके से आप उनको पाल रहे हो। मेल डोमिनेटेड सोसाइटी में कई बार ये होता है कि अरे भाड़ में जाए यार, जो हम कहेंगे वही होगा, तुम्हारी क्या औकात है। वो रिजेक्शन, वो मतलब दूसरे के ओपिनियन को कर ही, ही नहीं सकते वेलकम।
डब्ल्यू एच ओ बता रही है कि जो हार्मफुल मस्कुलिनिटी है इस समय नीड ऑफ the our है, और इसे भारत में नहीं हर जगह है। डेवलपिंग और अंडर डेवलप्ड नेशन में तो कूट कूट के भरी हुई है। पाकिस्तान, बांग्लादेश और इन सब देशों की तो हालत और ज्यादा खराब है। भाई औरतों ने ही तो सब कुछ झेला है। सबसे बड़ी दिक्कत, मेन और बॉयज दोनों ही हार्मफुल मस्कुलिनिटी से, ये जो आइडिया है ना फॉल्स मैनहुड का, फर्जी मर्दानगी का, इससे परेशान है। मानसिक तौर पे हम बीमार कहेंगे, ये जो नॉर्म्स है ना। और आपको बता दूं कि इसी वजह से कई बार होमिसाइड हो जाता है, रेप हो जाता है, इंजुरीज हो जाती हैं। और जो आदमी है, आपको क्या लगता है वो भी परेशान है इस चीज को लेकर, क्योंकि वो कभी शांत नहीं रहेंगे। तो सबसे बड़ी बात यह है कि भारत में एक यूनिक सिचुएशन तो है, हम रिस्ट्रिक्शन यंग गर्ल्स पे रखते हैं, किस तरीके से उनको पहनना है, कैसे बात करनी है, लेकिन बॉयज़ पे ऐसी कोई डिस्पेरिटी नहीं, वो नहीं होती है। तो ये डिस्पेरिटी है, इसको ख़त्म करना पड़ेगा। समाज को एक तरीके से सुधरना पड़ेगा, लोगों को आगे आना पड़ेगा, अपने बच्चों को समझाना पड़ेगा कि बेटा इज्जत करो। और यहां पे खुद भी आपको समझना पड़ेगा, समझदारी, अपब्रिंगिंग एक तरीके से चीजें ठीक कर सकती हैं, वरना तो अगर आपका ऐसा नेचर होगा तो आप हर जगह से दुत्कारे जाओगे। So we need to understand. ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा एक सोशल मैसेज के साथ ये लेक्चर, तो मैंने कहा कि ये कर देता हूँ। Thank you so much.